जब हर बार जबरदस परफॉर्मेंस देने वाले स्निगदजीत रो पड़े और सुनाई मा की भवुक करने वाली कहानी जी हाँ दोस्तों वैसे तो सारे गावापा का हर एक नया एपिसोड एंटर्टेनिंग होता है यादगार होता है पर इस बार का ये जो एपिसोड होने वाला है वो कई सारी आपकी यादें ताजा कर देगा इन कहानियों में इनके सफर में इनके संगर्श को सुनकर आपको भी कहीं न कहीं अपनी कहानी और इनका छुपा मोटिवेशन सुनने को मिलेगा इस बार मंच पर हर बार performance देने वाले या ऐसा कहें कि मंच पर हमेशा जबर्दस performance को लेकर आने वाले energetic performer स्निक्दजीत रो पड़ते हैं और यह episode था मा special episode इस special episode में हर एक किंटास्टेंड अपनी मा के लिए गाने dedicate कर रहा था एक ऐसी भावुक performance को लेकर मंच पर आता है जिसे सुनकर सभी भावुक हो जाते हैं और ऐसी ही स्निक्दजीत की कहानी थी स्निक्दजीत कहते हैं कि मैं जब अपनी मा के पेट में था तब सभी ने मा को ताने दिये कि इसे पैदा मत करो अंदर ही मार दो जब मैं अपनी मा के पेट में था तब सभी ने ताने दिये कि इसका बाप भी mentally disturbed है इसे भी मार दो पर नहीं मा ने ऐसा नहीं किया और आज मैं आप सभी के सामने हूँ और ये कहानी सुनकर हर एक मा भावुक हो जाती है हर एक मा के लिए अपना बेटा या कहें कि अपना जो भी आने वाली संतान है वो उसके लिए प्यारी होती है चाहे उसने उससे नहीं देखाओ और यही कहानी यही पल सभी की आँखें नम कर जाता है तो दोस्तों क्या आप ये खास पल देखने को तसाहित हैं क्या आप सारे गामा पाव का ये जबरतस्त एपिसोड मा स्पेशल एपिसोड देखने वाले हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं थैंक्स पर वाचिंग फर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब नाओ